Hello everyone, welcome back to online study zone. इस video में हम देखने वाले हैं बिहार के भूगोल के पार्ट टू को। अगर आपने इससे पहले वाले पार्ट को नहीं देखा है जिसमें हम लोगों ने 50 MCQ discussion किया था, आप उस video को देख लीजिएगा। यहाँ पे हम कोशिश करेंगे कि आपको ज्योग्राफी से 200 महत्वपूर्ण एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चन है वो कवर करें, ताकि आपके आने वाले BPSC exams में हेल्प करे। तो आप सारे video को फॉलो करते चलिए। इससे पहले हमने modern History को देखा है, modern History को भी आपने अगर video नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो आज के इस video में आपको 30 MCQ देखने को मिलेगा और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारी कोर्सेज़ को ज्वाइन नहीं किया है, जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती है और ख़ास करके लास्ट टाइम पे आप रिवीजन्स करना चाहते हैं, तो आप हमारे नोट्स के थ्रू, आप हमारे जो स्टडी मटेरियल है उसके थ्रू रिवीजन्स कर सकते हैं। करना आपको ये है कि हमारे एप्लीकेशंस को डाउनलोड करना है, जो कि हमारे इस Video के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिला है, जो कि आप इसको प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप इसको देख सकते हैं, online study zone हमारे चैनल का नाम है और लोगो आप देख करके इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद किसी भी फ़ोन नंबर से लॉगिन करके आप स्टोर सेक्शन में जाएंगे। नीचे में आपको स्टोर का ऑप्शन दिखेगा। स्टोर का ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको अपनी पसंद की कोर्सेज सारी लाइन बाय लाइन दिख जाएगी। आपको जो भी कोर्सेज ज्वाइन करना है, खास करके मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अभी वर्तमान में जो कि 67वीं BPSC का जो कोर्स है उसको ज्वाइन कर लीजिए अगर आप BPSC exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या फिर अगर आप बिहार एसएससी CGL की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप वहाँ पे उस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करके आप अपनी प्रिपरेशन को अच्छे तरीके से एक अलग लेवल पे तैयारी कर सकते हैं। वहाँ पे आपको सारी स्टडी मटेरियल, सारी नोट्स दी गई है, तो आप जा कर के चेकआउट कर लीजिए। बहुत ही कम कीमत पर ये सारी कोर्स आपको मिल रही है। तो ज्वाइन करने के लिए मैंने प्रोसेस आपको बता दिया। Video के नीचे डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशंस की लिंक है, डायरेक्ट आप इंस्टॉल कर सकते हैं। पहला प्रश्न क्या बनता है कि बिहार के किस जिले में लौह अयस्क के खनिज हेमाटाइट पाया जाता है। हेमाटाइट लोहे का एक अयस्क है, तो ये बिहार के किस ज़िले में देखने को मिलता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भागलपुर। ठीक है, हेमाटाइट जो है वो भागलपुर में देखने को मिलता है। गया संबंधित मैंने आपको बताया यूरे, यूरेनियम हो गया, टीन हो गया, यहाँ पे देखने को मिलता है। जमुई से हम लोगों ने सोना देखा था, इसे याद रहेगा, सोना बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे जमुई से। चलिए उसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या, बिहार का वह जिला जो पश्चिम बंगाल और नेपाल दोनों को स्पर्श करता है। पश्चिम बंगाल और नेपाल दोनों को स्पर्श करता है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा? तो सी को अगर आपने टिक किया तो बिल्कुल सही आंसर है किशनगंज। ठीक है, किशनगंज अपनी सीमा पश्चिम बंगाल के साथ साथ नेपाल के साथ ही सीजा, सा, साझा करता है। नेक्स्ट वन, उत्तरी गंगा के मैदान में शिवालिक पर्वत श्रेणियों में सम्मिलित है। उत्तरी गंगा के मैदान में शिवालिक पर्वत श्रेणियों में सम्मिलित है कौन कौन? तो ध्यान दीजिएगा कौन कौन सम्मिलित है, तो रामनगर दून की जो पहाड़ी श्रृंखला ये भी आता है और सोमेश्वर की पहाड़ी श्रृंखला ये भी आता है। तो यहाँ पे हम सही आंसर सी को टिक करेंगे कि दोनों के दोनों सही है। बिहार में शीतकालीन वर्षा किस कारण से होती है? बिहार में शीतकालीन वर्षा किस कारण से होती है?
तो यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन सी, भूमध्य सागर की ओर से आने वाली जो चक्रवातें हैं उनके द्वारा, सी को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए क्या कह रहा है कि बिहार राज्य में अनेक जलकुंड है। जलकुंड वाले अगर आपने टॉपिक को नहीं देखा है तो मैं आपको बता दूं कि हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है जल, आ, बिहार के जो भी जलकुंड है, प्रमुख जलकुंड जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, आपने उसको नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, मिल जाएगा। ठीक है, तो सर्वाधिक जो गर्म जलकुंड है वो आपसे पूछा जा रहा है। तो सबसे जो गर्म कुंड है वो राजगीर में स्थित है और राजगीर का कौन सा जलकुंड? ब्रह्मकुंड। ब्रह्मकुंड सबसे ज़्यादा गर्म है, राइट। तो इसे ध्यान रहेगा, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर 6, प्राकृतिक बनावट की दृष्टि से बिहार विभाजित है। प्राकृतिक बनावट की दृष्टि से बिहार विभाजित है। गंगा का उत्तरी मैदान और दक्षिणी गंगा के मैदान दोनों के रूप में विभाजित किया गया, इसलिए हम यहाँ पे ऑप्शन सी को टिक करेंगे। जैसे आपको पता है कि गंगा जो है वो लगभग कहते हैं कि बिहार को दो भागों में अलग अलग करती है, तो ऊपर वाला आपका उत्तरी हो गया, नीचे आपका दक्षिणी हो जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे सी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न कि बिहार के उत्तर पश्चिम में स्थित हरदा नदी की घाटी को कहा जाता है। हरदा नदी की घाटी को कहा जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दून घाटी। ठीक है, हरदा नदी की घाटी को दून घाटी के नाम से जाना जाता है, इसे याद रखिएगा। और ये जो आपका हरदा नदी घाटी है ये इन दोनों के बीच में ही पड़ता है, इन दोनों के बीच में स्थित है। तो यहाँ पर भी देखिए ऑप्शंस में भी दोनों के बीच में ही है। नेक्स्ट वन है कि झारखंड की सीमा को स्पर्श करने वाले बिहार के जिलों का सही समूह क्या है। तो झारखंड की सीमा के साथ जो बिहार के ज़िले वो 8 ज़िले साझा करते हैं। तो आप देख लीजिए 8 ज़िले कहाँ पे हैं, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार। यानी ये सभी मिलकर के 8 जो ज़िले हैं वो अपनी सीमा झारखंड के साथ साझा करते हैं। सी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न, नेपाल के साथ 7 ज़िले साझा होती हैं। बिहार में फायर क्ले कहाँ पाए जाते हैं? बिहार में फायर क्ले कहाँ पाया जाता है? तो इसका सही संबंध क्या हो जाएगा? पूर्णिया में भी, भागलपुर में भी, इसलिए राइट आंसर सी को टिक करेंगे, दोनों करेक्ट होगा, दोनों फायर क्ले। बिहार का वह जिला जिसकी सीमा नेपाल और उत्तर प्रदेश दोनों के साथ साझा होती है। नेपाल और उत्तर प्रदेश दोनों के साथ सी, सीमा को साझा की जाती है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पश्चिमी चंपारण। ठीक है, पश्चिमी चंपारण ऑप्शन बी को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे छोटा जिला कौन सा है? अच्छा, कल की वीडियो में हमने एक क्वेश्चन मिस्टेक हो गया था जो कि क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग वाला, तो वहाँ पे पश्चिम बंगाल सबसे क्षेत्रफल वाला ज़्यादा जिला, मैंने गलती से आंसर सी को बता दिया था, तो वहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक था, आप उसे सुधार करेंगे। तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जो जिला होता है वो है शिवहर। शिवहर ऑप्शन ए को टिक करेंगे, शिवहर। गंगा के उत्तरी मैदान में कॉप, मिट्टी और बालू से निर्मित भाग को क्या कहा जाता है?
किस नाम से जानते हैं? इसे दियारा के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा, दियारा के नाम से जाता है। गंगा के उत्तरी मैदान में भा-, उत्तरी भाग में कॉप, मिट्टी और बालू से जो निर्मित भाग है उसे हम लोग दियारा के नाम से जानते हैं। बिहार का जिला जिसकी सीमा उत्तर प्रदेश के साथ साथ झारखंड को स्पर्श करती है, उत्तर प्रदेश को भी और झारखंड दोनों को स्पर्श करती है, तो यहाँ पे हो जाएगा क्या? ऑप्शन सी, यानी कि रोहतास। ठीक है, रोहतास करेक्ट होगा। उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाले बिहार के जिलों के सही क्रम क्या है, सही समूह क्या है? उत्तर प्रदेश के साथ बिहार के कौन कौन से जिले साझा होते हैं? तो देखिए, पश्चिमी चंपारण होता है जो कि आपका ये कॉमन है, ठीक है, कॉमन है दोनों में, नेपाल और उत्तर प्रदेश दोनों के साथ। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं गोपालगंज, सिवान, सारण, भोजपुर, बक्सर और भभुआ। मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको बिहार के जो भी अगल बगल या फिर आसपास कह सकते हैं राज्य और देश हैं, जैसे कि नेपाल हो गया, झारखंड हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, तो इन चारों से संबंधित जो भी ज़िले होते हैं उनको मैंने ट्रिक के माध्यम से याद कराया था, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार के राजगीर में अनेक जल स्रोत हैं, जल स्रोत या फिर जलकुंड कह सकते हैं। बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा जल स्रोत वहाँ नहीं है, यानी कि राजगीर में नहीं है। तो एक छोटा सा मैंने तरीका आपको बताया था कि रामायण वाले नाम और महाभारत से जो मिलता जुलता नाम है वो सभी मुंगेर में होता है। तो रामेश्वर, राम, राम आप देख रहे हैं तो ये आपका मुंगेर में हो जाएगा। जैसे लक्ष्मण हो गया, सी लक्ष्मण कुंड, सीता कुंड, ये सभी के सभी आपका मुंगेर में चला जाता है। तो यहाँ पे हम सी को टिक करेंगे, रामेश्वर, ठीक है, जो कि राजगीर में नहीं है। स्लेट एवं फिलाइट है बिहार के किस जिले में पाया जाता है? तो यहाँ पे सही हमारा क्या बन जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा मुंगेर। मुंगेर बिल्कुल से होगा। और जो स्लेट होता है खड़गपुर की पहाड़ियों में देखने को मिलता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई। बिहार का सबसे जो कि नए सृजित जिला अरवल किस जिला के विभाजन उपरांत बना था? यानी जो अरवल है वो किस जिले को विभाजित करके बना था? वर्तमान में ये अड़तीसवां जिला है, तो जहानाबाद यहाँ पे राइट आंसर बनेगा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, जहानाबाद। दक्षिण बिहार की वह सॉरी दक्षिण बिहार की नदी पुनपुन का उद्गम जो स्थान है वो कौन सा है? पुनपुन का उद्गम स्थल कौन सा है? ऑप्शन डी, पलामू के चौराहा पहाड़ी, राइट, चौराहा पहाड़ी। और ये पुनपुन जो कि गंगा में आकर के कहाँ पर मिलता है? फतुहा में, ठीक है, फतुहा में मिलता है, इसे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वन क्या कह रहा है? बिहार में घाघरा नदी किसके निकट गंगा में मिलती है? बिहार में घाघरा नदी किसके निकट गंगा में मिलती है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन बी, छापरा में, ठीक है, छापरा यहाँ पे करेक्ट होगा, बी को टिक करेंगे। महानंदा नदी गंगा में कहाँ मिलती है?
आपको बता दूं कि उत्तर भारत की सबसे ये पूर्वी नदी है जो कि गंगा में मिलती है, और पश्चिमी हमने देखा था घाघरा, राइट। तो ये दोनों ध्यान रखिएगा। महानंदा नदी गंगा में कहाँ पर मिलती है? कटिहार के दक्षिण पूर्व में, कटिहार के दक्षिण पूर्व में, ऑप्शन बी, कटिहार के दक्षिण पूर्व में। अगला प्रश्न, निम्न में से, निम्न में गंगा की उत्तरी सहायक नदियों में सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? उत्तरी सहायक नदियों में सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो सही हो जाएगा ऑप्शन सी, कोसी नदी। कोसी नदी को बिहार में शोक के रूप में जाना जाता है। चलिए, राज्यों में नलकूपों से सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? कल की वीडियो हमने देखा था जो कि नहरों से सर्वाधिक सिंचाई कहाँ पे होता है? रोहतास में। नहरों से सर्वाधिक सिंचाई रोहतास में, जबकि यहाँ पे बात पूछा नलकूपों से सर्वाधिक सिंचाई जो होता है वो समस्तीपुर में, समस्तीपुर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, हनुमान नगर जलाशय किस नदी पर स्थित है? हनुमान नगर जलाशय किस नदी पर स्थित है? तो इसका संबंध कोसी के साथ ही होगा, इसलिए ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, कोसी नदी। अगला सवाल, बिहार की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर है? बिहार की प्रथम बहुउद्देशीय जो परियोजना है वो किस नदी पर है? करीब 1874 में ये बनाया गया था और ये आपका सोन नदी जो बैराज है जिसको जाना जाता है, वर्तमान में इंद्रपुरी जो डैम आप देख रहे होंगे डेहरी ऑनसोन में, तो यही आपका सोन, ठीक है, सोन जो कि सबसे बिहार की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना मानी जाती है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। अगला सवाल, बिहार प्रदेश की कुल सिंचित भूमि का कितना प्रतिशत भाग नहरों द्वारा सिंचाई होता है? सिंचित भूमि का कितना प्रतिशत भाग जो है वो नहरों द्वारा सिंचाई होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी, 28%, लगभग 28% भाग डी को टिक करेंगे। अगला सवाल, फसल बीमा नीति जो है बिहार राज्य में कब लागू हुई थी? फसल बीमा नीति बिहार राज्य में कब लागू हुई थी? इसे टिक करेंगे ए को, एक अप्रैल 2000, 1 अप्रैल 2000 को लागू हुई थी। बिहार का पहला डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? बिहार का पहला डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ अवस्थित है, कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर क्या बन जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, विक्रमशिला, जो कि भागलपुर में है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ए को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, बिहार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? बिहार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो बिहार में हम यहाँ पे कहेंगे ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, पर्णपाती वन, ठीक है, पर्णपाती वन। वैसे मैं आपको बता दूं कि बिहार में आर्द्र पतझड़ वन, शुष्क पतझड़ वन, यहाँ पे पर्णपाती बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न कि कोपेन महा महोदय के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार बिहार का सर्वाधिक क्षेत्र किस भाग में आता है? बिहार का सर्वाधिक जो क्षेत्र है वो किस भाग में आता है?
किस भाग में आता है? तो सी डब्ल्यू जी और ए डब्ल्यू के अंतर्गत आता है, सी को टिक करेंगे। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। अगला सवाल जो कि आज के इस वीडियो का आखिरी सवाल भी है, कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पे सही आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन बी, यानी कि दरभंगा। ठीक है, दरभंगा ऑप्शन बी को टिक करेंगे। अब एक क्वेश्चन आपसे आप कमेंट करके बताइएगा राइट आंसर क्या होगा कि दरभंगा किस नदी के किनारे बसा हुआ है, ये आपको कमेंट करके बताना। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए आज के इस वीडियो में हम लोगों ने थर्टी एम सी क्यू लिया था, कुछ क्वेश्चंस कम है, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके क्वेश्चंस को थोड़ा बढ़ा देंगे और हम लोग जल्दी से कोशिश करेंगे कि आपका ये ज्योग्राफी कंप्लीट हो जाए। उसके बाद हम लोग इंपॉर्टेंट जो पॉलिटी के क्वेश्चंस हो सकते हैं एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सपेक्टेड, उसको कवर कर लेंगे। और करंट अफेयर तो आपका बिहार का चल ही रहा है और हम सोच रहे हैं नेशनल करंट अफेयर्स को स्टार्ट करें, लेकिन थोड़ा सा टाइमिंग और वीडियो अपलोड तो आपको दिन भर में चार वीडियो हो ही जा रही है, तीन से चार वीडियो, तो ज़्यादा हम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि नोटिफिकेशन फिर आपको नहीं मिलेगा। तीन वीडियो से ज़्यादा अगर हम वीडियो अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन वैसे भी आपको नहीं मिलेगा, तो हम वीडियो ज़्यादा अपलोड कर नहीं सकते हैं। तो इसलिए कोशिश रहेगा कि सब पहले कुछ चीज़ों को ख़त्म कर लिया जाए, उसके बाद हम एक अलग सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.